आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आप Snapchat यूज़ करते हैं तो आप किसी भी ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको इस तरह का एरर देखने को मिलता है। चाहे आप फ़ोटो पर क्लिक करें, चाहे चैट पर क्लिक करें, या आप किसी भी सेटिंग पर क्लिक करते तो आपको इस तरह का एरर देखने को मिलता है, of something went wrong, please try again later. तो इस तरह का आपको प्रॉब्लम देखने को मिलता है। तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल का जो सेटिंग है उसको ओपन करना है यहाँ पर। तो यहाँ पर आपका मोबाइल का जो सेटिंग है उसे ओपन करना है और यहाँ पर आपको दोस्तों जो आपका नेटवर्क, मोबाइल नेटवर्क है उस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो मोबाइल नेटवर्क मोड है उस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो भी आपका नेटवर्क है उसको आपको पहले सबसे पहले टू जी पर सिलेक्ट करना है थोड़ी देर के लिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा मोर सेटिंग का। अगर आपने मोबाइल में एडवांस सेटिंग के नाम से भी हो सकता है, तो यहाँ पर आपको मैं जो ऑप्शन बता रहा हूँ आपको उसी पर जाना है। तो यहाँ पर आपको मोर सेटिंग पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा बैकअप एंड रीसेट का, तो आपको उस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको ध्यान रखने की आपको एरिस ऑल डेटा पर क्लिक नहीं करना है, आपको सिर्फ रीसेट नेटवर्क सेटिंग पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा रीसेट नेटवर्क सेटिंग, तो आपको इस सेटिंग को सबसे पहले ढूंढ लेना है आपके मोबाइल पर कहाँ पर है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो भी सिम होएगा वो यहाँ पर दिखाई देगा, आप जिस भी सिम से नेट चला रहे हैं। तो यहाँ पर आप जो भी सिम है आपके वो यहाँ पर सिलेक्ट कर दे। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा रीसेट सेटिंग का, तो आपको उस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके मोबाइल में जो भी पासवर्ड होएगा वो आपको एंटर करना है। उसके बाद वापस से आपको रीसेट वाले बटन पर क्लिक करना है, तो आपका जो नेटवर्क है वो रीसेट सेट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको चेक करना है कि आपका जो डेट और टाइम है सही है या नहीं। तो अगर आपको नहीं पता तो आपको क्या करना है, इसको ये ऑटो है उसको इस बटन को ऑन करके ऑफ करना है, ऑन करके ऑफ करना है, दो तीन बार इसको ऑन करके ऑफ करना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर बैक आना है। उसके बाद आपको यहाँ पर बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ऐप मैनेजर या ऐप मैनेजमेंट के नाम से आपको एक ऑप्शन मिलेगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं, या तो आपके मोबाइल में एप्लीकेशन के नाम से भी हो सकता है। तो मेरे मोबाइल में एप्लीकेशन के नाम से है, तो आपको उस पर क्लिक करना है।
इसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको ऑल ऐप्स पर क्लिक करना है यहाँ पर। तो यहाँ पर आप ऑल ऐप्स पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल में जितने भी एप्लीकेशन है वो सारे एप्लीकेशन यहाँ पर आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको Snapchat को फाइंड करना है। तो Snapchat आपका कहाँ पे है उसे आपको ढूंढ लेना है। तो आप देख सकते हो कि हमारा जो Snapchat यहाँ पर आ चुका है। तो उसके बाद आपको Snapchat पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर स्टोरेज वाले बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको क्लियर कैच करना है, आपको क्लियर डाटा नहीं करना, वरना आपको फिर से लॉगिन करना पड़ेगा। तो इतना करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर बैक आना है और यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा परमिशन का। तो आपको परमिशन पर क्लिक करके ये सारी परमिशन इसे ऑन कर देना है। इसके बाद आपको बैक आना है। उसके बाद दोस्तों आपको प्ले स्टोर पर जाना है। प्ले स्टोर पर जाने के बाद यहाँ पर आपको आपका Snapchat उसे सर्च करना है। अगर उसमें कोई भी अपडेट आ चुका है तो यहाँ पर आपको उसे अपडेट करना है। उसके बाद आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।